दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले RO ARO यानी समीक्षाधिकारी सहायक समीक्षाधिकारी परीक्षा के लिए सामान्य हिंदी प्रश्न पत्र के अंतर्गत महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री में इस वीडियो में आप पढ़ेंगे विशेष्य और विशेषण को समझने के लिए महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री। इसमें आप जानेंगे विशेषण और विशेष्य क्या है, विशेषण के प्रमुख प्रकार कौन से हैं, प्रविशेषण किसे कहते हैं और विशेषण तथा विशेष्य से संबंधित प्रमुख शर्तें कौन सी हैं। आगे के वीडियो में हम विशेषण और विशेष्य खंड से पूछे गए सभी प्रश्नों को भी रिवाइज करेंगे जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले RO ARO परीक्षा के लिए सामान्य हिंदी के अंतर्गत विशेष्य एवं विशेषण के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी। सबसे पहले आप जान लीजिए दोस्तों कि विशेषण और विशेष्य किसे कहते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए जानना कि विशेषण क्या है और विशेष्य क्या है। तो देखिए, जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उसे विशेषण कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत आसानी से आप समझ, आप समझ सकते हैं कि जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं और विशेषण के द्वारा जिसकी विशेषता बताई जाती है वह विशेष्य कहलाता है। तो याद रखिएगा, ऐसे शब्द जो संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उसे विशेषण कहते हैं और विशेषण के द्वारा जिसकी विशेषता बताई जाती है वो विशेष्य कहलाता है। दोस्तों आप जान लीजिए कि विशेषण रहित संज्ञा से जिस वस्तु का बोध होता है विशेषण लगाने पर उसका अर्थ सीमित हो जाता है। जैसे गाय से संपूर्ण गाय जाति का बोध होता है, लेकिन सफ़ेद गाय कहने से ऐसी गायों का ही बोध होगा जो सफ़ेद होता हो। जैसे आदमी है तो आदमी से संपूर्ण जाति का बोध होता है, लेकिन लंबा या छोटा आदमी से केवल वही व्यक्ति या उसी व्यक्ति को उसमें शामिल किया जाएगा जो लंबा होगा या छोटा होगा। विशेषण कितने प्रकार के होते हैं इसको जानना बहुत जरूरी है। तो विशेषण के प्रमुख चार भेद हैं: सार्वनामिक अथवा संकेतवाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण। तो याद रखिएगा, सार्वनामिक अथवा संकेतवाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण, ये विशेषण के चार प्रमुख प्रकार हैं। अब इनके भी कुछ भेद किए गए हैं तो उसको हम इस चार्ट के माध्यम से समझेंगे। देखिए, विशेषण इसके चार भेद हैं, सार्वनामिक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषक विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण। और सार्वनामिक विशेषण दो प्रकार के होते हैं, एक तो मौलिक सार्वनामिक और दूसरा यौगिक सार्वनामिक। इसी तरह संख्यावाचक विशेषण दो प्रकार के होते हैं, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक। और आप देख लीजिए निश्चित संख्यावाचक के भी भेद होते हैं। निश्चित संख्यावाचक में गणनावाचक विशेषण, क्रमवाचक निश्चित संख्यावाचक, आवृत्तिवाचक, समुदायवाचक और प्रत्येकवाचक होता है। और जो परिमाणवाचक विशेषण है उसके भी कई भेद हैं। परिमाणवाचक विशेषण इसमें निश्चित परिमाणवाचक और अनिश्चित परिमाणवाचक होते हैं। और जो कि हमने एक महत्वपूर्ण जो संख्यावाचक विशेषण में निश्चित संख्यावाचक विशेषण माना है, उसका एक जो गणनावाचक विशेषण है निश्चित संख्यावाचक में, उसमें पूर्णांक बोधक विशेषण होते हैं और अपूर्णांक बोधक विशेषण होते हैं। तो ये था विशेषण के चार प्रमुख प्रकार और उनकी कुछ अन्य जो है उप प्रकार। अब थोड़ा सा जानकारी के लिए आपके बता दें कि विशेषण के भेद या विशेषण के प्रकार के बारे में विद्वानों में कुछ मतभेद हैं। कामता प्रसाद गुरु जो कि प्रसिद्ध हिंदी व्याकरण हैं, उन्होंने अपनी पुस्तक हिंदी व्याकरण और हिंद प्रसिद्ध विद्वान डॉक्टर वासुदेव नंदन प्रसाद ने अपनी पुस्तक आधुनिक हिंदी व्याकरण और रचना के विशेषण के तीन भेद माने हैं, सार्वनामिक, गुणवाचक और संख्यावाचक। इसमें परिमाणवाचक को शामिल नहीं किया गया है, जबकि हरदेव बाहरी ने अपनी पुस्तक हिंदी शब्द अर्थ प्रयोग में जो है विशेषण के चार भेद माने हैं, सार्वनामिक, गुणवाचक, संख्यावाचक और परिमाणवाचक। अब आइए जानते हैं सार्वनामिक अथवा संकेतवाचक विशेषण क्या है। तो इसको समझना बहुत जरूरी है दोस्तों। सार्वनामिक अथवा संकेतवाचक विशेषण, इसको आप जान लीजिए कि सर्वनाम के निजवाचक और पुरुषवाचक रूपों मैं, तू, वह, इनसे भिन्न सर्वनाम जब किसी संज्ञा से पूर्व आए तो उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे यह गाय सुंदर है, वह घर बड़ा है, यहाँ गाय और घर के ठीक पूर्व आए यह और वह सार्वनामिक विशेषण है। तो याद रखिएगा दोस्तों, सार्वनामिक विशेषण वो होता है जो सर्वनाम के निजवाचक और पुरुषवाचक रूपों से भिन्न हो और भिन्न हो और वो किसी संज्ञा से पूर्व आए। जैसे यह गाय सुंदर है तो किसी एक गाय को इंगित करके कहा जा रहा है यह गाय सुंदर है, या किसी घर को संकेत करके कहा जा रहा है कि वह घर बड़ा है, तो इसमें यह और वह सार्वनामिक विशेषण है जो सर्वनाम संकेत द्वारा अथवा संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं।
ये संकेतवाचक विशेषण कहलाते हैं, क्योंकि संकेतवाचक विशेषण सर्वनाम शब्दों से बनते हैं, इन्हें निर्देशक भी कहते हैं। और मौलिक सार्वनामिक विशेषण आप उन्हें कहते हैं जो बिना किसी रूप परिवर्तन के यथारूप प्रयुक्त होते हैं। जो सार्वनामिक विशेषण है उसके दो भेद हैं, हमने पहले भी बताया था, मौलिक सार्वनामिक और यौगिक सार्वनामिक। तो मौलिक सार्वनामिक विशेषण वो है जो बिना रूप परिवर्तन के सेम उसी तरह प्रयुक्त होता है, जैसे यह, वह, कोई, वे। इनमें जो है रूप परिवर्तन नहीं होता है। प्रत्यय लगाकर परिवर्तित सर्वनामों से बने विशेषण को यौगिक सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। ऐसी किताब, वैसा देश, जैसा देश वैसा भेष, ये सभी। तो आइए सर्वनाम और सार्वनामिक विशेषण में अंतर जान लेते हैं। देखिए, सर्वनाम तो आप जान लीजिए दोस्तों, सर्वनाम जो है इसमें जब आप देखेंगे तो जब कोई शब्द किसी संज्ञा के बदले में प्रयुक्त होता है और किसी वस्तु या प्राणी की ओर संकेत करता है तो उसे सर्वनाम कहते हैं, जैसे वह जा रहा है। और सार्वनामिक विशेषण तो जो सर्वनाम संज्ञा शब्द की ओर संकेत करता है और संज्ञा शब्द से पहले उसका प्रयोग किया जाता है वह सार्वनामिक विशेषण होता है, जैसे वह लड़का जा रहा है। दूसरा प्रकार जो है वो है गुणवाचक विशेषण। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, जो विशेषण का दूसरा प्रकार है वो गुणवाचक विशेषण है। इसको आप समझिए कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दशा, स्वभाव का बोध कराए उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। मुख्य गुणवाचक विशेषणों में जैसे गुणों में सच्चा, झूठा, दानी, पापी, न्यायी, दुष्ट और शांत हैं। रंगों में लाल, पीला, हरा, बैगनी, चमकीला और फीका। आकार में टेढ़ा, सीधा, चौकोर, गोल, सुडौल, लंबा या चौड़ा। स्थान में क्षेत्रीय, देशी, पंजाबी, भारतीय, अमेरिकी, चौरस, दायां बायां, भीतरी, बाहरी, पूर्वी, पश्चिमी। और काल में नया, पुराना, ताज़ा, वर्तमान, भविष्य, प्राचीन, आगामी, मौसमी। दशा में दुबला, पतला, मोटा, भारी, गीला और सूखा। और दिशा में पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी और दक्षिणी। और इन विशेषणों में सात पद जोड़कर गुणों को कम कर लिया जाता है, जैसे बड़ा सा, ऊंचा सा और छोटा सा। तो इस तरह से आप देखिए ये गुणवाचक विशेषण हैं। गुणवाचक विशेषण आप जान लीजिए दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दशा, स्वभाव का बोध कराए उसको गुणवाचक विशेषण कहते हैं। और मुख्य गुणवाचक विशेषणों में हमने पढ़ लिया गुणों में सच्चा झूठा, रंगों में लाल, पीला, हरा, बैगनी, आकार आकार के आधार पर टेढ़ा, सीधा, चौकोर, स्थान में क्षेत्रीय, देशी, पंजाबी, काल में नया, पुराना, ताज़ा, दशा में दुबला पतला और दिशा में पूर्वी, पश्चिमी, ये सभी गुणवाचक विशेषण कहे जाते हैं।
तीसरा प्रकार जो है वो संख्यावाचक विशेषण का है। इसे जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप जान लीजिए दोस्तों, जो हमारा संख्यावाचक विशेषण होता है इसके कई भेद हैं। संख्यावाचक विशेषण के जो मोटे-मोटे भेद हैं, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक हैं। निश्चित संख्यावाचक के फिर पांच भेद हो जाते हैं, गणनावाचक, क्रमवाचक, आवृत्तिवाचक, समुदायवाचक और प्रत्येकवाचक। तो पहले जानते हैं संख्यावाचक विशेषण क्या हैं। जिन शब्दों से किसी संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध हो उनको संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। संख्यावाचक के दो भेद हैं, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक। निश्चित संख्यावाचक पांच प्रकार के होते हैं, गणनावाचक, क्रमवाचक, आवृत्तिवाचक, समुदायवाचक और प्रत्येकवाचक। तो सबसे पहले गणनावाचक के बारे में जान लेते हैं। गणनावाचक यह वस्तुओं की गणना बताता है, जैसे सात कार बीस कुर्सियाँ। क्रमवाचक तो ये क्रम के अनुसार गणना का बोध कराता है, जैसे पहला लड़का, पांचवी मंजिल, तृतीय श्रेणी। आवृत्तिवाचक में यह एक वस्तु से दूसरी वस्तु के आधिक्य का अनुपात बताता है, जैसे चौगुना बल, सौगुना धन, दूध से दुगुना पानी, इस तरह का। और समुदायवाचक में ये संख्या के समुदाय का बोध कराता है, जैसे तीनों मित्र, सातों घर, दोनों बहनें, चारों भाई। और प्रत्येक वाचक में क्या है, प्रत्येक वाचक में इसे प्रत्येक बोधक या पार्थक्यवाचक भी कह, कहा जाता है, क्योंकि वे एक जाति के हर यानी प्रत्येक वस्तु के सूचक होते हैं, जैसे हर एक घर, प्रत्येक दो दो, हर दूसरे। तो ये सभी निश्चित संख्यावाचक के उदाहरण थे। संख्यावाचक में निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक हैं। तो अभी हमने जो पढ़ा वो निश्चित संख्यावाचक थे। अब अनिश्चित संख्यावाचक में आइए तो इन विशेषणों से वस्तु की निश्चित संख्या ज्ञात नहीं होती। कुछ लोग ज़्यादा चीनी कम भार, तो इससे कि कोई निश्चित जो है संख्या का बोध नहीं होता है। और चौथा जो है दोस्तों, चौथा विशेषण परिमाणवाचक विशेषण है। जिन जिन विशेषण शब्दों से संज्ञा सर्वनाम की मात्रा अथवा नाप तौल का बोध होता है वो परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। परिमाणवाचक विशेषण भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो निश्चित परिमाणवाचक और दूसरा अनिश्चित परिमाणवाचक। तो आप जान लीजिए दोस्तों, निश्चित परिमाणवाचक जो होते हैं उन जिन विशेषण शब्दों से वस्तु की निश्चित मात्रा का ज्ञान होता है वहाँ निश्चित परिमाणवाचक विशेषण होता है, जैसे दो किलो गेहूँ, एक लीटर दूध, नौ मीटर कपड़ा। और अनिश्चित परिमाणवाचक में जिन विशेषण शब्दों से वस्तु की अनिश्चित मात्रा का ज्ञान होता है वहाँ अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण होता है, जैसे थोड़ा सा आटा, कुछ चीनी, बहुत सारा धन। तो परिमाणवाचक और संख्यावाचक विशेषण में ऐसे तो आपको दिखेगा कि कोई अंतर नहीं है, लेकिन आप जान लीजिए कि परिमाणवाचक और संख्यावाचक विशेषण में कुछ अंतर है। परिमाणवाचक में नाप तौल की वस्तुएं आती हैं, संख्यावाचक में गणना योग्य जिनकी गिनती की जाती है वो वस्तुएं आती हैं। और परिमाणवाचक विशेषण में परिमाणवाचक विशेषणों के बाद पदार्थवाचक अथवा द्रव्यवाचक संख्याएं आती हैं और इसमें जो संख्यावाचक है इसमें संख्यावाचक विशेषणों के बाद जातिवाचक संज्ञाएं आती हैं। एक और होता है दोस्तों प्रविशेषण। इसको भी जानना जरूरी है कि विशेषण विशेष्य के अलावा प्रविशेषण क्या होता है। तो याद रखिएगा, जो शब्द किसी विशेषण की विशेषता बताए उसे प्रविशेषण कहते हैं। जैसे मोहन बहुत तेज विद्यार्थी है, इसमें तेज विशेषण है और बहुत उसका प्रविशेषण है। तो इसको समझ लीजिए, मोहन बहुत तेज विद्यार्थी है, इसमें तेज तो विशेषण हो जाएगा, लेकिन बहुत तेज विद्यार्थी है कहा गया है तो बहुत प्रविशेषण हो जाएगा, क्योंकि बहुत जो है वो तेज की विशेषता यानी विशेषण की विशेषता बता रहा है। एक और जानिए, विशेष्य विशेषण और विधेय विशेषण क्या है। तो जो विशेषण विशेष्य के पूर्व आए वह विशेष्य विशेषण, जैसे चंचल शिशु, तेज विद्यार्थी, ये विशेष्य विशेषण कहलाता है। यहाँ विशेषण चंचल और तेज अपने विशेष्य यानी शिशु और विद्यार्थी के पूर्व आए हैं, इसलिए ये विशेष्य विशेषण हैं। और जो विशेषण विशेष्य के बाद आए उसे विधेय विशेषण कहते हैं। ये भी आपके समझने की चीज़ है। इसका उदाहरण है कि मेरी गाय काली है, मेरा पुत्र सुस्त है, ये विधेय विशेषण का उदाहरण है, क्योंकि यहाँ पर विशेषण काली और सुस्त अपने विशेष्य गाय और पुत्र के बाद आते हैं, आए हैं, इसलिए ये विधेय विशेषण है। अब आइए जानते हैं विशेष्य विशेषण रचना के बारे में। विशेष्य विशेषण रचना जो है ये क्या है, इसके बारे में आइए जानते हैं। दोस्तों, कुछ विशेषण जो हैं अपने मूल रूप में होते हैं, जैसे लाल, सुंदर, गोला, भारी, अच्छा, बुरा, बड़ा, छोटा, नीचा, मोटा, पतला इत्यादि। और कुछ विशेषण संज्ञा या सर्वनाम और क्रिया शब्दों में प्रत्यय लगाकर बनाए जाते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, संज्ञा शब्दों से उत्पन्न विशेषण, संज्ञा भूख है, इसमें आ प्रत्यय लगाने पर भूखा। प्यार संज्ञा है, इसमें आ प्रत्यय लगाने पर प्यारा। प्यास में आ प्रत्यय लगाने पर प्यासा बनता है विशेषण। बंगाल, तो बंगाल संज्ञा शब्द है, इसमें प्रत्यय ई लगाने पर बंगाली। सुख में ई प्रत्यय लगाने पर सुखी। रोग संज्ञा शब्द में ई प्रत्यय लगाने पर रोगी और रूस संज्ञा में ई प्रत्यय लगाने पर रूसी बनता है। इसी तरह मुंबई जो संज्ञा शब्द है, इसमें ईया प्रत्यय लगा देंगे तो मुंबईया विशेषण हो जाएगा। जयपुर में ईया प्रत्यय लगाएंगे जयपुरिया हो जाएगा।
दिन संज्ञा शब्द है, इसमें एक प्रत्यय लगाने पर दैनिक, सप्ताह में एक प्रत्यय लगाने पर साप्ताहिक और नगर संज्ञा में एक प्रत्यय लगाने पर नागरिक शब्द बनता है। भारत में ईय प्रत्यय लगाएंगे तो भारतीय, स्थान में ई प्रत्यय लगाएंगे तो स्थानीय और राष्ट्र में ईय प्रत्यय लगाएंगे तो राष्ट्रीय विशेषण बनता है। दुख में इत प्रत्यय लगाने पर दुखित, हर्ष में इत प्रत्यय लगाने पर हर्षित, पीड़ा में इत प्रत्यय लगाएंगे तो पीड़ित विशेषण बन जाता है। इसी तरह कुल में ईन प्रत्यय जब लगाएंगे तो कुलीन विशेषण शब्द बनेगा। रंग में ईन शब्द लगाएंगे ईन प्रत्यय तो रंगीन, और दया में आलू प्रत्यय लगाने पर दयालु शब्द बनता है जो कि विशेषण है। चमक में ईला प्रत्यय लगाएंगे चमकीला हो जाएगा। धन में वान प्रत्यय धनवान, बल में वान प्रत्यय बलवान और बुद्धि में मान प्रत्यय लगाएंगे तो बुद्धिमान विशेषण शब्द बनेगा। और इसी तरह शक्ति में मान लगाएंगे तो शक्तिमान, क्रिया में शील प्रत्यय क्रियाशील और गुण में वती प्रत्यय लगाने पर गुणवती विशेषण बनता है। तो ये तो था संज्ञा शब्दों से बनने वाले विशेषण। कुछ शब्द ऐसे हैं जो सर्वनाम शब्दों से बनते हैं। तो सर्वनाम में जैसे यह या इस सर्वनाम में का प्रत्यय लगाने पर इसका विशेषण बनेगा, वह या उसमें का प्रत्यय लगाने पर उसका, जो या जिस शब्द में सर्वनाम शब्द में का प्रत्यय लगाने पर जिसका, सब सर्वनाम शब्द है इसमें का प्रत्यय लगाने पर सबका विशेषण शब्द बनेगा। और इसी तरह तू में रा प्रत्यय लगाने पर तेरा, तुम में रा प्रत्यय लगाने पर तुम्हारा, और आप सर्वनाम में का प्रत्यय लगाने पर आपका, आप में ना प्रत्यय लगाने पर अपना, और मैं में रा प्रत्यय लगाने पर मेरा, तथा हम सर्वनाम शब्द में रा प्रत्यय लगाने पर हमारा बनता है। और इसी तरह क्रिया शब्दों से भी कुछ व्युत्पन्न विशेषण हैं, आप देख सकते हैं। उठाना, उठना क्रिया शब्द है, इसमें आ प्रत्यय लगा देंगे तो उठा, लूटना में आ प्रत्यय लगाएंगे तो लूटा, और कमाना में आऊ प्रत्यय लगाने पर कमाऊ विशेषण शब्द बनता है। टिकना में आऊ प्रत्यय टिकाऊ, खेलना में आड़ी प्रत्यय लगा देंगे तो खिलाड़ी, और तैरना में आक प्रत्यय लगाएंगे तो तैराक बनता है। और इसी तरह भूलना में अक्कड़ प्रत्यय लगाने पर भुलक्कड़ बनता है। तो ये जो था, ये आप जान लीजिए, ये विशेष विशेषण रचना जो है इसमें हम समझ रहे थे कि कुछ विशेषण संज्ञा, सर्वनाम और क्रिया शब्दों में प्रत्यय लगाकर बनाए जाते हैं। तीसरा जो है लिंग, वचन और कारक के अनुसार कुछ परिवर्तित विशेषण हैं, यानी जैसे जैसे लिंग, वचन और कारक बदलेंगे विशेषण भी बदलता जाता है। जैसे काला और बड़ा, ये स्त्रीलिंग में काली और बड़ी हो जाएंगे, बहुवचन में काले बड़े हो जाएंगे। वह जो है बहुवचन में वे उन और उस, ये लिंग वचन और कारक के अनुसार परिवर्तित होने वाले विशेषण हैं। चौथा ऐसा है कि जो दो शब्दों के मेल से बनने वाले विशेषण हैं, जैसे भला बुरा, छोटा बड़ा, ऊंच नीच, दुबला पतला, टेढ़ा मेढ़ा, चलता फिरता और टूटा फूटा है। इसी तरह तुलना की दृष्टि से गुणवाचक विशेषण की तीन अवस्थाएँ हैं, मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था। मूलावस्था क्या है? तो वह सामान्य अवस्था जिसमें विशेष यानी संज्ञा शब्द की किसी के साथ तुलना नहीं की जाती। सामान्य रूप से विशेषण की विशेषता यानी गुण दोष प्रकट होता है, जैसे सरल, योग्य और महान। दूसरा उत्तरावस्था है, वह अवस्था जिसमें विशेष यानी संज्ञा सर्वनाम शब्द की तुलना दूसरे विशेष्य के साथ की जाती है और एक को दूसरे के मुकाबले छोटा या बड़ा अथवा अच्छा या बुरा बताया जाता है। उत्तरावस्था का बोध कराने के लिए संस्कृत की भांति हिंदी में भी मूल शब्द के बाद तर प्रत्यय लगा दिया जाता है, जैसे सरलतर, योग्यतर, कोमलतर इत्यादि। और एक तीसरा जो है, तीसरा प्रकार जो तुलना की दृष्टि से गुणवाचक गुणवाचक विशेषण है, उसमें उत्तमावस्था है। जिस अवस्था में विशेष यानी संज्ञा या सर्वनाम को सबसे अच्छा बताया जाता है उसे उत्तमावस्था कहते हैं। उत्तमावस्था का बोध कराने के लिए मूल शब्द या विशेषण के साथ तम प्रत्यय लगा दिया जाता है, जैसे सरलतम, योग्यतम, कोमलतम, यानी सबसे सरल, सबसे योग्य और सबसे कोमल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विशेषण की जो तीनों अवस्थाएँ हैं दोस्तों, यहाँ पर इस माध्यम से कि अधिक, इसका अधिक मूलावस्था है, इसकी उत्तरावस्था अधिकतर और उत्तमावस्था अधिकतम हो जाएगा। इसी तरह उच्च का उच्चतर और उच्च उच्चतम, कोमल का कोमलतर और कोमलतम, तीव्र का तीव्रतर और तीव्रतम, निम्न का निम्नतर और निम्नतम, मधुर जो मूलावस्था है विशेषण का, इसका मधुरतर और मधुरतम, और सुंदर का सुंदरतर और सुंदरतम, लघु का लघुतर और लघुतम। ये जो है दोस्तों, ये आपकी तुलना की दृष्टि से गुणवाचक विशेषणों की तीनों अवस्थाएँ हो जाएँगी। हिंदी में विशेषण के कुछ रूप अन्य मिलते हैं, जैसे मूलावस्था में अच्छा, उत्तरावस्था में उससे अच्छा और उत्तमावस्था में सबसे अच्छा, बड़ा तो उससे बड़ा और सबसे बड़ा, और छोटा का उससे छोटा और सबसे छोटा हो जाएगा। ये संज्ञा शब्दों से उत्पन्न व्युत्पन्न विशेषण थे। दोस्तों, विशेषण और विशेष्य से संबंधित कुछ बातें जो ध्यान में रखनी चाहिए वो ये हैं कि विशेषण के लिंग और वचन विशेष्य के लिंग और वचन के अनुसार होते हैं, चाहे विशेषण के पहले आए या बाद में। जैसे अच्छे, अच्छे छात्र पढ़ते हैं, बड़ा आदमी सुंदर स्वभाव का होता है, राधा भली लड़की है। और यदि एक ही विशेषण के अनेक विशेष्य हैं तो विशेषण के लिंग और वचन समीप वाले विशेष्य के लिंग वचन के अनुसार होते हैं। जैसे अच्छी कलम और कागज, लंबे पुरुष और नारियां, पीला कुर्ता और धोती। तो इसमें अच्छी कलम और कागजें नहीं होगा, लंबे पुरुष और नारी नहीं होगा और पीला कुर्ता और धोतियां नहीं होंगी। तो यदि एक ही विशेषण के अनेक विशेष्य हैं तो विशेषण के लिंग और वचन समीप वाले विशेष्य के लिंग वचन के अनुसार होते हैं। तीसरा है विशेषण के प्रयोग से जिस संज्ञा की व्यापकता सीमित होती है अथवा जिस संज्ञा का गुण अथवा धर्म प्रकट होता है उस संज्ञा को विशेष्य कहा जाता है। जैसे सफ़ेद घोड़ा दौड़ा, तो इस वाक्य में सफ़ेद विशेषण और उसकी संज्ञा घोड़ा जो है ये विशेष्य हो जाएगा। इसी तरह विशेष्य के साथ विशेषण का प्रयोग दो तरह से होता है। विशेषण विशेष्य के साथ उसके पहले आता है अथवा विशेष्य के बाद विधेय क्रिया के साथ होता है। पहली स्थिति में विशेष विशेषण को विशेष्य विशेषण कहते हैं और दूसरी स्थिति में विशेषण विधेय विशेषण या पूरक विशेषण कहलाता है। जैसे सूनी जगह में भय लगता ही है, इस वाक्य में जगह विशेष्य है और उसका विशेषण सूनी उसके पहले होने के कारण विशेष विशेषण है और ये जगह सूनी जान पड़ती है वाक्य में जो है जगह के बाद विशेषण सूनी आया है तो ये विधेय विशेषण हुआ। विशेष्य की अतिशयता प्रकट करने में विशेषण की प्रायः पुनरावृत्ति होती है। जैसे ठंडी ठंडी हवा से मन को आनंद मिलता है। और बहुत यानी बहुत ज़्यादा के अर्थ में विशेष और विशेषण में किसी एक को ही बहुत बोधक रखना शुद्ध है। जैसे बहुत विद्यार्थी अथवा बहुत विद्यार्थीगण, बहुसंख्यक बालक अथवा बालकगण। तो इस तरह से आप विशेषण और विशेष्य से संबंधित कुछ प्रमुख बातों या एक तरह से किया कहा जाए तो नियमों को जानकर इनको आसानी से समझ सकते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों हमने आर ओ आर ओ परीक्षा या किसी भी परीक्षा के सामान्य हिंदी खंड में विशेष और विशेषण से संबंधित आपको समझने के लिए महत्वपूर्ण जो सामग्री है उसको प्रस्तुत किया। इस टॉपिक के अध्ययन से आप जान पाएंगे कि विशेषण या विशेष्य क्या होता है, विशेषण के प्रमुख प्रकार कौन से हैं, प्रविशेषण किसे कहते हैं और विशेषण और विशेष्य से संबंधित प्रमुख शर्तें और बातें क्या हैं जिनके आधार पर आप विशेषण और विशेष्य का आसानी से अनुमान और पता लगा सकते हैं। तो ये वीडियो आपके विशेषण विशेष्य खंड को समझने के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद हम आर ओ आर ओ परीक्षा के लिए विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्नों को रिवाइज करेंगे, जिससे आप क्लियर हो जाएंगे कि इस टॉपिक से जो प्रश्न बनते हैं वो किस प्रकार के आते हैं और आप कैसे इनको आसानी से समझकर सही सही अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, सामान्य हिंदी खंड में हमने पर्यायवाची, इसके अलावा विलोम शब्द, तद्भव तत्सम और जो है वाक्यांश के लिए एक शब्द, ये सभी कवर कर चुके हैं। विशेषण विशेष्य खंड बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, थोड़ा सा क्लिष्ट या कठिन भी लगता है, तो इसलिए इसको अच्छे से तैयार करें, तैयार कर लीजिएगा। हमने इसी कारण से आपको विशेषण विशेष समझने के लिए थोड़ा सा नियमों की जानकारी भी दे दी है, ताकि आप इसको, इस टॉपिक को आसानी से समझ सकें। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।